देश की जनता ने जो ये नई सरकार चुनी, उसको आज साठ दिन पूरे हुए हैं। अब तक हमारे देश में एक मानसिकता रही है कि सरकार चुनने के बाद जनता और सरकार के बीच में एक बहुत बड़ा अंतर महसूस होता है, एक प्रकार की खाई नजर आती है। लोकतंत्र की सफलता जन भागीदारी के बिना असंभव है और जनभागीदारी सिर्फ मतदान तक सीमित नहीं हो सकती, वो राष्ट्र की सभी आशा आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए एक सबल सशक्त माध्यम बन सकता है। और इसलिए साठ दिन के अनुभव के बाद ये पाया गया कि देश के बहुत लोग हैं जो देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, उनके पास विचारों की भरमार है, वे समय देने को तैयार हैं, वे जुड़ने को तैयार हैं, वे समस्याओं से जूझने के लिए तैयार हैं, वे अवसर की तलाश में हैं। टेक्नोलॉजी के माध्यम से तैयार किया गया है प्लेटफॉर्म हिंदुस्तान के या हिंदुस्तान के बाहर रहने वाले, भारत का कल्याण चाहने वाले हर व्यक्ति के लिए एक बहुत बड़ा अच्छा अवसर है, एक माध्यम है, ये एक शुरुआत है। और मुझे विश्वास है कि सभी देशवासी इस पहल का स्वागत करेंगे और जुड़ेंगे। कुछ जो विषय आपके सामने रखे हैं वो प्रारंभ के लिए हैं, लेकिन और भी नए विषय जोड़े जा सकते हैं। ये जो प्लेटफॉर्म तैयार किया है उसकी भी कुछ कमियां आपको नजर आ सकती हैं, उसमें भी सुधार के लिए आप सुझाव दे सकते हैं, उसको भी अधिक स्ट्रेंथन करने के लिए आप सुझाव दे सकते हैं।
और मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर के देश के गरीब से गरीब व्यक्ति की आशा आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए देश को जितना आगे ले जाना पड़े, जितना आगे ले जा सके, हम अवश्य सफल होंगे। मेरा विश्वास मेरे विचारों में से पैदा नहीं हुआ है। मेरा विश्वास सवा सौ करोड़ देशवासियों की शक्ति को मैं अनुभव करता हूं, उस सामर्थ्य को मैं पहचानता हूं, उसी में से पैदा हुआ है। और यही विश्वास है जो हमारे सपनों को पूरा करेगा। आपके विचार, आपकी अपेक्षा, आपका समर्थन, आपका सामर्थ्य, इसके लिए मैं इंतजार करता हूं। मैं आपकी प्रतीक्षा करता हूं। मैं आपसे स्वागत करने के लिए बाहें फैला करके खड़ा हूं। आइए, आपका समय दीजिए, आपकी सोच दीजिए, आपका सामर्थ्य दीजिए, आपका समर्थन दीजिए और हम सफलता को पाके रहेंगे। इस विश्वास के साथ मैं आपको आज सरकार के 60 दिन जब पूरे हो रहे हैं तब जुड़ने का एक अनोखा प्रयास लेकर के आया हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।